दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले की कैसे आप Google Ads रन कर सकते हैं अपने पैश्ट कंट्रोल बिजनेस के लिए अगर आप पैश्ट कंट्रोल की सर्विस प्रवाइड करते हैं तो उसके लिए कैसे आप को इस टेप आप पूरा एड सेट अप करना है इस वीडिय के लिए आप Google meant करना चाहते है के लिए को этरन करना चाते है तो आज की वी डियो खमप्लित नहें तो चलिए वीडियो श्टार्ट करते हैं हर एक पोई-टाप इसटे बाएड बताने वाला हूं इसलिए वीडियो में बंद आ आज करते हैं पैश्ट कंट्रोल बिजनेस के लिए Google Ads कैसे बनानी है सबसे पहले हम like Google Ads के dashboard पर आ गया है और यहाँ पर आने के वाद सबसे पहले आपको new campaign पर click करना है new campaign पर click करने के बाद plus new campaign करना है हर एक point step by step है bidding कैसे choose करनी है, keywords कैसे लेने है ad copy कैसी रखनी है सब कुछ इस वीडियो में हम discuss करने बाले है plus new campaign पर click करते है जैसे ही आप new campaign पर click करोंगे आपके सामने campaign के objectives आएंगे कि आपका objective क्या है आप like ad run करना हो तो आप क्या चाहते हो sale चाहते हो, lead चाहते हो website traffic चाहते हो so मैं अभी के लिए सबसे last one objective लूँगा create campaign without goals guidance यह objective लेने से सारे type की campaign create कर सकते हैं हम especially call ad की बात कर रहा है हमने यह objective चूज कर लिया campaign के type में search लेना है, मैं आपको बता दूँ like google search ad मैं हम दो तरीके की, जब हम campaign की type search लेते हैं, तब हम दो तरीके की ad बना सकते हैं, एक तो google search ad और एक call like responsive search ad जिसको बोल सकते है responsive search ad और call only ads यह दोनों ही search का पार्ट है responsive and call only और इस वेडियो में especially हम call only बनाने वाले हैं best control के लिए, तो search अबने यहां से select कर लिए, इसके बार आपको यहां पे मिलेगा, select the result that you want to get from this campaign आप website choose कर सकते, phone call app downloads में आपको बताना चाहूंगा यह हम call campaign create कर रहा है तो अभी हम कोई भी नहीं ले रहा है आगे फिर से options आएंगे, तब हम बहां पे select करेंगे, तो हमने यहां पे name दे देते हैं, सिर्फ अभी हम call ad demo और continue करते हैं continue करने के बाद ही add one में start होती है, bidding का फिर से पहला step आएगा, तो एक बार हम देखते हैं continue करते हैं, अब जैसे ही हमने start new किया, यहां पर हमारे पास google ads का यह next interface आगया, यहां पर आपको ad create करनी है, five step में होगी, bidding, campaign setting, keywords and add budget and review, यह कुछ steps हैंगे, bidding रहेगा, फिर campaign setting रहेगा, फिर keywords and add रहेगा, budget रहेगा, review रहेगा bidding में सबसे पहले हम यहां पर set कर लेते हैं, clicks यहां पर clicks है, conversion value है मैं बता दूँ, जब भी आप add start करें तो starting में आपकी bidding strategy रहे, आप try करें clicks और maximize click जिसको हम बोल सकते हैं, maximum click यहां पर रहेगा, क्योंकि starting में यह clicks पर अच्छा perform करेगा फिर आगे चलके आप इसको चाहों तो maximize conversion इन सब में सुच कर सकते हो, मैं example के लिए हमेशा और मैं हमेशा clicks लेता हूँ starting में, आप clicks की CPC set करना होता maximum, यह आपको पूछ रहा है कि आप कितना maximum CPC दे सकते हैं, अगर आप इसको uncheck कर देंगे तो इसका मतलब है कि आप automatic यह CPC पकड़ेगा, automatic आपका clicks का पैसा कटेगा अगर इसको आप चेक करते हैं, तो यह पूछ रहा है आप कितना CPC दे सकते है पर click, तो इसके लिए मैं already बहुत सारी वीडियो में बता चुका हूँ, tools and setting में keyword planner मिलता है आपको यहाँ पर planning में जाएंगे तो keyword planner मिलेगा, यहाँ पर आप किसी भी keyword की maximum CPC आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो अभी के लिए मैं best control के लिए 50 add कर रहा हूँ, फिर आप बहाँ से find करके, यहाँ पर add कर सकते हैं, महाँ पर एक estimate data आपको so हो जाता है, हम करते इसको next, next करने के बाद first step complete हो जाता है second step campaign setting आ जाता है campaign की setting में networks, location, decide करना होता है language बगेरा, like सबसे पहले networks है तो दोनों networks को uncheck कर देना है, क्योंकि यह Google के search partner के लिए है और यह Google के second वाला display partner के लिए हम especially Google पर चला रहा है ना कि उनके partner platforms पर चलाना चाहते हैं, इसलिए इसलिए हमने दोनों को uncheck कर दिया इसके बाद next option जो आपको देखने को मिलेगा location का, location में जो भी आप location जिस location पर आप service provide करते है, pest control किया फिर जो भी business है वो location आपको यह type कर देनी है so मैं Bhopal location में मान के चलो service provide करता हूँ example के लिए मान के चलो मैं Bhopal location में service provide करता हूँ तो मैंने Bhopal मद्वदेस answer ले लिया ठीक है, location option काफी जरूरी है इस option में आपको दो option मिलेंगी presence और interest और second है presence आपको उन लोगों को target करना है जो look presence है first वाला करोंगे तो interested audience भी आ जाएगी कोई बन्द देली से भी search करेगा past control service in Bhopal उसको भी देली से भी add जाएगी लेकिन जो second option choose करोंगे जो हम उन्ही लोगों को add देखेगी जो real time में इस location पर है ठीक है so हमने presence ले लिया all कर देते हैं इसको next next करने के वाद हम आते है third step third step है keywords और ads का यहां पर ही हम अपने keyword decide करने होते हैं कि हम कौन से keyword use करें हम अभी broad match में keyword लेंगे broad match मतलब की search term इसकी broad होगी और like three type के keywords होते है like matches होते है broad match, phrase match, exact match exact match में जो keyword आप यह put करोंगे exact उसी पर आपकी searches देखेंगी broad match में related keywords पे भी searches दिख जाती है so example के लिए थोड़ा सा scroll down करते हैं यह दिख सकते हो broad match के लिए यह है कोई आपको symbol यूज नहीं करना है phrase match के लिए इस type से आपको symbol यूज करना है exact match के लिए इस type से तो फ्रेज में क्या होता है कि अगर आपने मालू past controls यहां पे like type किया तो आगे पीछे कोई बंदा search करेगा तो उसको आपकी add दिख जाए exact में केवल उसी keyword पर दिखेगा जो आप यहां पर bracket में जो keyword डालूंगे broad match में आगे पीछे exact उसी keyword पर miss spellings पर भी कभी-कभी add दिख जाती है और related keywords पर भी दिख जाती है और जो आपके काम के नहीं उनको आप यहां से remove कर दें जो भी काम के किवल उनको ही रखे हैं और सारे यहां पर आप remove कर दें ठीक है mosquito pad control या फैर जिस type की भी आप service देते हैं वह आप रखे हैं वह सारे आप like remove कर दें ठीक है best control treatment और यह सब जो भी लगते हैं मुझे कि यह यह मैं ले सकता हूँ cockroach control ठीक है जो भी हो भी आपको लगते वह आप ले और बाकी आप remove करते हैं ठीक है मैंने यह कुछ keywords ले लिए मान के चलो यह कुछ keywords हैं तो इन मैंसे भी जो जो भी काम के नहीं वह आप remove कर सकते हैं अभी के लिए मैं demo ad बना रहा हूँ तो मैंने कुछ keywords ले लिए ठीक है हम इनको proper arrange कर देते हैं ठीक है अब scroll down करते हैं अब यह जो responsive ad इसको cancel करना है यहां पर कोई add नहीं होनी चाहिए cancel कर देना है या delete कर देना क्योंकि हम responsive ad नहीं बना रहा है इस business के लिए हम specifically बना रहा है call ad तो इसको cancel कर देना है अब हमें चलना है next next करने के बाद daily wait आता है तो मान के चलो मैं 500 rupees per day spend करूँगा pest control business के लिए यहां पर estimate data आ रहा है कितने clicks आएंगे कितनी cpc जाएगी weekly cost क्या यह सब estimate data आ रहा है हम next करते है next करने के बाद यहां पर एक option आ जाएगा your campaign is almost ready to publish है यहां से publish कर सकते है अभी हमें add create करने के लिए बोल रहा है तो यहां से नहीं करना है क्योंकि अभी हमने add नहीं बनाई है सिर्फ हमने bidding चूज किया location चूज किया keyword चूज किया add नहीं बनाई है ठीक है और keywords add करने है तो यहां से apply कर सकते हो लेकिन अभी मुझे जादा keywords नहीं करने है मैं इसको करता हूँ publish फिर हम add बनाएंगे अब जैसे ही आपने publish कर दी यह आपका campaign ready हो गया है अब यह बोल रहा create campaign create campaign तो यहां से campaign create नहीं करना है आपको ads and assets में आना है यहां पर ads and assets में आना है ads पर click करना है यहां पर create ad पर click करेंगे दो options आएंगे responsive search add call add हम call add सबसे पहले एक ad group choose करना है ठीक है अब यहां पर अपना country select करना है जो भी number आपका है क्योंकि country code आएगा उस वज़े से ठीक है अब यहां पर अपना phone number देना है अगर आपको भी services चाहिए Google ads related तो आप हमें इस number पर WhatsApp कर सकते हैं हम आप कमारी जो भी details होंगे हम share कर देंगे अब आपको यहां पर अपना एक landing page एक website create कर लेनी है ठीक है और हमारी services में website बगएरा सारा कुछ हम create करके देते हैं अगर आप देंगे यह समझ लो अगर आप verification URL देंगे और final URL अगर आप देंगे तो यहां पर visit website का option हा जाएगा यह देख सकते हैं अगर आपने इसको remove किया देंगे आपका visit website का option नहीं होगा तो customer को अगर आपको अपनी website दखानी है तो final URL दें नहीं दखानी है तो इसको मत दे ठीक है अब display path मैं आप कुछ भी डाल सकते एक्जामपल के लिए मैं डेमो के लिए अपनी website लिए बट मैं डिस्पले पात में यह डाल देता हूं पैस्ट कंट्रोल ठीक है अब यहां पर like मैं आप एडलाइन डालता हूं call अच्छा जब भी call only add बनाओ तो call words का use जरूर करना है call तोड़े फोर पैस्ट कंट्रोल अब सर्वेस ठीक अतना ही लिखते है बैस्ट पैस्ट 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 कंट्रोल सर्वेस ठीक है मैंने हैडलाइन टाइप कर दी है आपर इसको स्मॉल कर देते हैं यही दे रहा हूं मैं डेमो के लिए content लिख रहा हूं याद रखना यह मैं real ads के लिए नहीं लिख रहा हूं इस तरीके से आपको प्रॉपर टरीके से call to action प्रॉपर तरीके से business का नेम सब कुछ प्रॉपर तरीके से mention करना है description बन एक ad कर देते हैं Google इस तरीखे से आपकोip expect control के ल्ये ऐड and create करने, अच्छा, सबसे पहले call reporting को off करेंना वनना goole की number से राउप साफुना है, अगर आप call reporting on रखेंगे, अगर आप call reporting on रखेंगे, तो google के number से call आएगा, और call reporting off करेंगे, तो customer की number से direct call आएगा, अब off और on कैसे करते हैं, तो all campaigns में जाना है, settings, account settings, call reporting on off करने का feature मिल जाएगा, तो इस तरीके से आपको पूरा complete setup करना है, Google Ads में, best control business के लिए, तो आज की वीडियो इतनी रखते हैं, वीडियो चिलिकूर को लाइक करें, हमाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, कोई भी डाउट है, comment box में comment करके पूश सकके, thank you guys, thank you watching this video.